स्री नरेंद्र मोदी ने देश की सरकार के सोचने के स्केल को बदलने का काम किया सोचने का स्केल बदलने का मतलब क्या है पहले पंच वर्षी योधनाय होती दी एक साल की प्लानिंग होती दी उसमें तै करते थे एक हजार गाउं को बिजली देंगे इतने लोगों को गैस देंगे इतने लोगों के टॉइलेट बनाएंगे सोचाले बनाएंगे इतने लोगों को घर देंगे मगर नरेंद्र भई ने सोचने का तरीका बढ़ला उन्होंने तै किया ऐसे फैसले नहीं होते है भारत को आगे बढ़ाना है एक भी गाव ऐसा नहीं होगा जहां पर बिजली नहीं पहुँची होगी 2022 में एक भी घर ऐसा नहीं होगा जहां पर सोचाले नहीं होगा बिजली नहीं होगी एक भी परिवार ऐसा नहीं होगा जिसके पास घर नहीं होगा और आज परिणाम देखे देश में एक भी गाव ऐसा नहीं है जहां बीजली नहीं है दो करोड घरों मिल गए दो करोड से ज़्यादा घरों में बीजली पहुँच गई साड़े साथ करोड परिवारों को सोचाले मिल गया 13 करोड से ज़्यादा बच्चा जच्चा को माता और बल्क नवजाज सिशु को टिका लगाने का काम हो गया करोडों की संख्या में गरीब युवाओं को stand-up, start-up और मुद्रा बेंक की लौन देने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है